आप बिना ग्लास के Kaleidoscope बना सकते हैं, सिर्फ कागज की एक पट्टी से, और इससे रिफ्लेक्शन और सिमेट्री अर्थात समानता के सिद्धांतों को भी जान सकते हैं। इसके लिए आपको चाहिए सिर्फ एक 25 बाय 5 सेंटीमीटर कागज की एक पट्टी। इसके लिए आप एक ए फोर नाप के कागज पर लंबाई की तरफ स्केल रखकर पट्टी चीर दीजिए। पट्टी के एक कोने को तीन बराबर भागों में बांट दीजिए, जिससे 30 डिग्री का कोण मिल जाएगा। यह इसलिए क्योंकि हमने एक कोने के 90 डिग्री को तीन भागों में विभाजित किया है। इससे हमें इक्विलैटरल ट्रायंगल या समबाहु त्रिकोण मिल जाएगा। अब हम इस पट्टी के ऐसे 10 त्रिकोण मोड़ेंगे। पट्टी के बचे हुए और पहले भाग दोनों को काट दीजिए। अब आपकी पट्टी में 10 बराबर त्रिकोण हैं। अब इस पट्टी को पहले ऊपर से, फिर नीचे से और फिर दसवें त्रिकोण को पहले वाले के ऊपर इस तरह से गोंद से चिपका दीजिए। आपका Kaleidoscope तैयार है। इसको लचीला बनाने के लिए आपको त्रिकोण के सभी किनारों को मोड़ना है, जिससे उन्हें पलटने में और तीनों पहलुओं को खोलने में आसानी होगी। इसे ट्राईहेक्साफ्लेक्सागन भी कहते हैं। यह तीन पहलुओं वाला हेक्सागन आकृति का फ्लेक्सागन है, क्योंकि यह फ्लेक्स यानी कि मुड़ता है। अब आप अपनी रचनात्मकता का और कला का भरपूर इस्तेमाल करके अलग-अलग डिजाइन बना सकते हैं। और अब देखिए इनका कैसा रूप बदलता है जब आप घुमा घुमा कर मोड़ते हैं। इसे बीच में से और किनारे पर से थोड़ा सा काटिए और देखिए ये कैसे डिजाइन में रिफ्लेक्ट होता है। इसकी समानता या सिमेट्री पर भी ध्यान दीजिए। यहाँ पर एक सिरे पर हम तीन छोटे-छोटे त्रिकोण काट रहे हैं। देखते हैं इससे क्या डिजाइन मिलता है। इसकी रचनात्मकता का कोई अंत नहीं है। आप त्रिकोण के बीच में कुछ कुछ काट कर डिजाइन बना सकते हैं, बिल्कुल एक असली Kaleidoscope के जैसे। इसको उलट पुलट कर मोड़िए और तरह तरह के डिजाइन बनते देखिए। उलट पुलट करते रहिए, मोड़ते रहिए और मजा करते रहिए।